What's up guys, welcome back to our channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Breaking Bad season four episode number six के बारे में। वेल, आपको बता दूं ये एपिसोड एक तरीके से ब्रेकिंग बैड का one of the best episode है, क्योंकि यहाँ पे कुछ ऐसे डायलॉग्स हैं जो कि हमारे वॉल्टर वाइट ने बोले हैं एंड ये डायलॉग्स बहुत ही ज्यादा फेमस है, मतलब कि one of the famous dialogues in the whole Breaking Bad series. और इसके पहले के जितने भी एपिसोड्स और सीजन है वो हमने डिटेल में कवर कर लिए हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही प्लेलिस्ट भी बन चुकी है, जाइए और एंजॉय करिए। So now without wasting your time anymore, let's start explanation of episode number six. Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं उसी लॉस पॉलिस के ट्रक को, जिसमें कुछ लोग जा रहे होते हैं एंड तभी हो जाता है उस पर अटैक और ट्रक में जितने भी लोग होते हैं वो उन्हें मार देते हैं और साथ ही सारा का सारा मैच चुरा लेते हैं। अब ये कौन लोग हैं और ऐसा क्यों कर रहे हैं इसका पता डेफिनेटली हमें आगे आने वाले एपिसोड्स में चलेगा। एनीवे, स्टोरी में आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं स्काइलर को, जो कि रिसर्च कर रही है गेल के ऊपर, because vault ने उसे काइंड ऑफ शक में डाल दिया है, क्योंकि लास्ट एपिसोड के एंडिंग में जैसा कि हमने देखा था कि वॉल्ट ने कहा था कि शायद हो सकता है कि तुम जिसे ढूंढ रहे हो वो ये नहीं है, मतलब कि हाइजनबर्ग शायद गेल नहीं है। अब इससे हैंक को तो शक हुआ हुआ, लेकिन स्काइलर को भी शक हो चुका है। उसे लग रहा है कि शायद हाइजनबर्ग वॉल्ट की जान पहचान का ही कोई है। जी हाँ गाइस, उसे अभी तक ये नहीं पता है कि हाइजनबर्ग और कोई नहीं बल्कि वॉल्टर वाइट है। वो वॉल्ट के पास जाती है एंड कहती है कि क्या तुम गेल को जानते हो? वॉल्ट उसे झूठ नहीं बोलता और कहता है कि हाँ मैं उसे जानता हूँ। स्काइलर कहती है कि आखिर उसे क्यों मरवा दिया गया? वॉल्ट कहता है कि मुझे इस बारे में नहीं पता। अब स्काइलर वॉल्ट से कहती है कि तुमने जो कल एक मैसेज ड्रॉप किया था, मुझे लगता है कि वो शायद तुमने इसलिए नहीं किया था क्योंकि तुम्हें हमारी याद आ रही थी, वो शायद इसलिए किया था क्योंकि तुम काफी ज्यादा पैनिक में थे। वॉल्ट कहता है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम गलत समझ रही हो। लेकिन स्काइलर कहती है कि कुछ ही दिनों पहले तुम बार फाइट में भी इन्वॉल्व थे, मुझे लगता है कि शायद कुछ ना कुछ चल रहा है एंड जिन लोगों ने गेल को मरवा दिया क्या वो लोग तुम्हें नहीं मरवा सकते? वॉल्ट कहता है कि चिंता मत करो, ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन स्काइलर उसकी काफी ज्यादा फिक्र कर रही होती है। तो यहाँ पे वॉल्ट को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है एंड यहीं पे आते हैं हमारे फेमस डायलॉग्स। वॉल्ट उसे कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम किससे बात कर रही हो, तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ? अगर मैंने काम करना बंद कर दिया तो तुम्हें पता ही है जो बिजनेस चल रहा है ये मेरे नाम पे चल रहा है। अगर मैंने कुक करना बंद कर दिया तो ये सारा बिजनेस ठप हो जाएगा और तुम्हें लगता है कि मैं डेंजर में हूँ। स्काइलर मैं डेंजर में नहीं हूँ, बल्कि मैं ही डेंजर हूँ। I am not in the danger, I am the danger. तुम्हें लगता है कि कोई मेरा गेट नॉक करेगा और वो रेडी रहेगा एक गन के साथ मेरी खोपड़ी में मारने के लिए, और जब मैं गेट खोलूंगा तो वो मुझे शूट करके मार देगा। तुम्हें लगता है कि वो मैं हूँ, वो मैं नहीं हूँ Skyler, I am the one who knocks. यानी कि मैं वो हूँ जो गेट पे नॉक करके वेट करेगा उसके खुलने का और सामने वाले को गोली मारेगा। अब यहाँ पे कहीं ना कहीं उसने हिंट दे दिया कि उसी ने गेल को मारा है, लेकिन I don't think so कि स्काइलर ने ये कैच किया। लेकिन हाँ, इससे स्काइलर का पर्सपेक्टिव वॉल्ट के लिए फिर से चेंज हो गया। अब वॉल्ट जाता है शावर लेने के लिए एंड जब वो वापस आता है तो देखता है कि स्काइलर घर पे नहीं है। फिर से स्काइलर के ड्रामे चालू। अब रात हो जाती है और वॉल्ट जाता है उसी कार वॉश के मालिक के पास जिसके पास वो पहले कभी काम करा करता था एंड जाके उससे कार वॉश बाय कर लेता है। यहाँ पे उसका मालिक वॉल्ट से काफी ज्यादा चिढ़ रहा होता है एंड कहता है कि अब तुम्हें बॉस बनना पड़ेगा वगैरह वगैरह। मतलब कि वॉल्ट को काफी सारी ऐसी चीजें बोल रहा होता है जिससे कि वॉल्ट को डिग्निटी फील हो, लेकिन वॉल्ट को ऐसा कुछ नहीं लगता। वॉल्ट उसे इग्नोर करता है पूरी तरीके से एंड आराम से बैठ के कोक पीता है। ऑन the other hand हम देखते हैं माइक और जेसी को। यहाँ पे वो लोग डिनर कर रहे होते हैं और जेसी के हाथ कांप रहे होते हैं। एक्चुअली उसने काफी दिनों से ड्रग्स नहीं किए एंड इससे उसे काफी ज्यादा बेकार लग रहा है, क्योंकि कई दिनों से वो बस पार्टीज कर रहा था, ड्रग्स कर रहा था, नशे में धुत पड़ा था। अब ड्रग्स करने वाले के एकदम से ड्रग्स छुड़ा दोगे तो यही हाल होगा। लेकिन माइक उसे सपोर्ट करते हुए बोलता है कि खाना आ चुका है, खाना खा लो। जी हाँ, माइक उसकी काफी ज्यादा केयर कर रहा है। ऑन the other hand हम फिर से देखते हैं वॉल्ट को, जो कि बैठा होता है वॉल्ट जूनियर के पास एंड यहाँ पे वो लोग कर रहे होते हैं ब्रेकफास्ट। वॉल्ट उससे पूछता है कि क्या तुम्हारी तुम्हारी मॉम से बात हुई, तो वो कहता है कि हाँ मेरी उनसे बात हो गई, वो घर पे आने वाली है। वॉल्ट कहता है कि आखिर वो कहाँ पे गई थी, तो वॉल्ट जूनियर कहता है कि इस बारे में उन्होंने कुछ नहीं बताया, लेकिन हाँ वो घर पे वापस आने वाली है। इसके बाद वॉल्ट जाता है वॉल्ट जूनियर को ड्रॉप करने के लिए उसके स्कूल एंड यहाँ पे उनके बीच में थोड़ी बहुत कन्वर्सेशन भी होती है। वॉल्ट जूनियर उससे पूछता है कि अब आप वापस से घर पे नहीं आने वाले ना, तो वॉल्ट कहता है कि हाँ अब मैं वापस घर पे नहीं आऊंगा। मतलब कि वो उनसे मिलने के लिए तो आ सकता है लेकिन वो वापस घर पे शिफ्ट नहीं होने वाला। अब वॉल्ट की खोपड़ी एकदम से सनकती है और वो जूनियर को ले जाता है एक कार बाय कराने के लिए। जूनियर को जो कार पसंद आती है वॉल्ट उसे दिला देता है एंड रियली ये कार दिखने में भी काफी ज्यादा बैड एस है। इसके बाद हम देखते हैं कि वॉल्ट वापस अपनी लैब में जा रहा होता है एंड यहाँ पे उसे दिखता है जेसी। वॉल्ट जेसी के पास जाता है और उससे कहता है कि आखिर तुम्हारे और माइक के बीच में क्या चल रहा है। जेसी उससे कहता है कि मैं उसका बॉडीगार्ड हूँ एंड वो मनी पिकअप करता है। वॉल्ट कहता है कि तुम्हें नहीं लग रहा है कि एक ट्रैप है? जेसी कहता है कि आखिर ये कैसा ट्रैप होगा, क्योंकि दो लोगों ने हम पे अटैक भी किया था एंड मैंने उसे बचाया। वॉल्ट कहता है कि ये डेफिनेटली एक ट्रैप है एंड ये तुम्हारे लिए नहीं बल्कि मेरे लिए है। इसके बाद हम देखते हैं कि वॉल्ट और जेसी लैब में काम कर रहे होते हैं एंड यहाँ पे जेसी के जाने का टाइम हो जाता है माइक के साथ, तो जेसी यहाँ से निकल जाता है। वॉल्ट उसे रोकने की काफी ट्राई करता है लेकिन वो नहीं रुकता। अब वॉल्ट को सारे की सारी सफाई खुद करनी होती है, इसीलिए वॉल्ट को काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि उसने जेसी को रोका लेकिन वो नहीं रुका। वो ऊपर जाता है और लेडीज से बात करने लगता है। वो सारी लेडीज को कन्विंस करने की ट्राई करता है कि वो लोग उसके साथ आए और काम में हाथ बटाएं, लेकिन उनको वॉल्ट की लैंग्वेज ढंग से समझ नहीं आ रही होती, बट फिर भी वॉल्ट उन्हें समझा देता है। लेकिन वो लोग वहां पे नहीं जा रहे होते क्योंकि उन्हें साफ मना होता है कि उन्हें यहाँ पे नहीं जाना, लेकिन फिर भी वॉल्ट उन्हें पैसे देके कन्विंस कर लेता है। और वो लेडीज काम कर रही होती है एंड यहाँ पे वॉल्ट आराम से बैठ के एंजॉय कर रहा होता है, साथ ही गस को टीज भी। इसके बाद हम देखते हैं स्काइलर को, जो कि आई होती है बॉर्डर पे एंड यहाँ पे वो चाहती है अपने बच्चों को लेके यहाँ से निकल जाए, यानी कि अपनी इस लाइफ को छोड़ के वॉल्ट के पास से निकल जाए। बट कहीं ना कहीं वो ये भी चाहती है कि वो वॉल्ट के साथ रहे, यानी कि यहीं पे रहे, कहीं ना जाए। वो काफी ज्यादा कंफ्यूज होती है, लेकिन बाद में उसे वापस ही आना पड़ता है। इसके बाद हम देखते हैं माइक और जेसी को एंड यहाँ पे माइक जेसी को बताता है कि हमारा काफी सारा मैथ चोरी हुआ है एंड यही वो लोग हैं जिन्होंने मैथ चुराया होगा, क्योंकि इन लोगों को हमने सप्लाई करने से मना कर दिया था, तो डेफिनेटली इन्होंने ये काम किया है। जेसी अंदर जाता है और थोड़े मैथ की डिमांड करता है, लेकिन वो कहते हैं कि हम स्ट्रेंजर्स को सेल नहीं करते। इसके बाद वो वापस माइक के पास आता है एंड वो लोग एक आइडिया लगाते हैं। फिर जेसी वापस अंदर जाता है, वो एक शवल से खोद रहा होता है एंड यहाँ पे एक बंदा बाहर आता है और पूछता है कि हमें कितना और खोदना होगा। एक्चुअली वो ड्रग्स का काफी ज्यादा भूखा होता है, तो जेसी से शवल ले लेता है और डिग करना स्टार्ट कर देता है। इसी का फायदा उठा के जेसी अंदर जाता है और यहाँ पे एक और आदमी खड़ा होता है। वो कहता है कि मुझे बाहर खड़े आदमी ने बताया कि तुम मुझे मैथ सेल कर सकते हो।
उसे ये सुन के गुस्सा आ जाता है। वेल वो भी काफी ज्यादा हाई होता है मैथ लेके। वो उस बंदे को यहाँ पे बुलाता है और एक तरीके से वो जेसी को मारने वाला होता है, लेकिन तभी उन्हें एक आवाज आती है जिससे कि वो बंदा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। इसी का फायदा उठा के जेसी उस पर अटैक कर देता है। साथ ही जेसी को बकेट दिख जाती है जिसके अंदर मैथ होगा एंड यहाँ पे एक मैसेज भी लिखा होता है। इसके बाद हम देखते हैं वॉल्ट को, जो कि फिर से उन लेडीज को काम करने के लिए लेके जा रहा होता है, लेकिन यहाँ पे गस का आदमी आ जाता है और वो उन लेडीज को अपने साथ बस में लेके चला जाता है। वॉल्ट उसे रोकने की ट्राई करता है और कहता है कि इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, लेकिन वो उसकी कोई बात नहीं सुनता। ऑन the other hand हम देखते हैं जेसी और माइक को, जो कि साथ में डिनर कर रहे होते हैं एंड आज उनसे मिलने गस भी आया होता है। एक्चुअली वो मिलने आया माइक से एंड वो इसी बारे में अपडेट मांगता है कि आखिर तुमने पता लगाया कि हमारा मैथ किसने चुराया है। तो वो कहता है कि हाँ मैंने पता तो लगाया है, लेकिन ये एक्चुअल वही बंदे नहीं थे जिन्होंने हमारा मैथ चुराया है, because definitely ये वो नहीं हो सकते, क्योंकि हमने देखा था कि उन लोगों में काफी ज्यादा पोटेंशियल है एंड इन्हें तो ढंग से चलना भी नहीं आता। वेल, उन्होंने उनके लिए एक मैसेज भी छोड़ा था क्योंकि उन्हें पता था कि गस वगैरह उनके पास पहुंच जाएंगे, तो इसी बारे में वो डिस्कस कर रहे होते हैं। एंड यहाँ पे गस कहता है कि हम थोड़ा सा वेट करेंगे एंड इसके बाद उन पर अटैक कर देंगे। अब जब गस यहाँ से जा रहा होता है तो जैसे उसे रोकता है और कहता है कि आखिर तुमने इस काम के लिए मुझे ही क्यों चुना। गस कहता है कि मैं लोगों में पोटेंशियल देखता हूँ, मुझे तुम्हें पोटेंशियल दिखी इसीलिए मैंने तुम्हें चूज किया। ऑन the other hand हम देखते हैं स्काइलर को एंड यहाँ पे वॉल्ट जूनियर उसे बताता है कि डैड ने मुझे कार गिफ्ट करी। स्काइलर कहती है कि हाँ सच में ये तो बहुत ही अच्छी बात है एंड वो जा रहा होता है एक राइड पे, तो स्काइलर कहती है कि स्लो चलाना और अच्छे से चलाना। जूनियर के जाने के बाद यहाँ पे वॉल्ट आ जाता है और उस स्काइलर से सॉरी कहता है एंड कहता है कि सच में मैंने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया, कल मैंने जो कुछ भी कहा वो बस यूं ही निकल गया गुस्से गुस्से में, मैं सच में पूरी फैमिली को प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। स्काइलर कहती है कि अगर तुम फैमिली को प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो ये कार क्यों लेके आ गए, अगर कोई भी इस कार को देखेगा तो वो क्या समझेगा, मतलब कि एकदम से हमारे पास इतना पैसा कैसे आ रहा है। वो कहती है कि तुम्हें इस कार को वापस करना पड़ेगा। वॉल्ट कहता है कि जूनियर इसके लिए तुम्हें ब्लेम करेगा। तो स्काइलर कहती है कि हाँ मुझे ही बुरा बनना पड़ेगा एट the end, and तुम बात करते हो प्रोटेक्शन देने की, हमें तुमसे ही प्रोटेक्शन की नीड है। एंड इसी के साथ ये एपिसोड भी यहीं पे खत्म हो जाता है। सो, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर नए हो तो, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को, और साथ ही अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट करके जरूर बताना। So will see you in the next one, till then peace up.